हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टु टेंपोस कीचें, आजे हुँ तमारी साथे एक कुकीज नी रेसीपी लईना आवी छुँ, आने आ कुकीज थोड़ा यूनिक छे, केमके आपणे अने टु इन वन बनावाना छे, एटलेज आ कुकीमा केक नो पन टेस्ट आउसे, आने कुकीज एवी आपणे कुकीज बनावानी छे, आ कुकीज बनावी बोवच इजी छे, आने फटाफट पन बनी जाए छे, आने आ कुकीज ने आपणे ओवन मा कई रीते बेक करवी, यहु तमने आजे बतावानी छु, आने साथे साथे एनने गेस उपर कई रीते बेक करवी, तो चोकलेट कुकी के एक बनावनों सरू करी देशू, तो एना माटे अपने सवुथी पेला गेस उपर एक पैन लई लेवानू छे, मैं यह एक नॉनस्टिक नू पैन लीदू छे, अवे अपने यमां 1 फूर्द कप सॉल्टेट बटर लेवानू छे, जो तो अमारी पासे और सॉल्टेट पन लई सको छो, परन्तु आपने जहरे कुकी बनाव माटे लोट एनों करिये, तो यहार त्यारे आमां मिठू उमेरवानू रहेसे, परन्तु तम्हें सॉल्टेट बटर लेशो, तो एनो टेस्ट कुकीज मां बहुत सरस आउसे, तो आपने 1 फूर्द कप यहां बटर लिधू छे, औने गेस नी फ्लेम आपणे एकदम स्लो राखवानी छे, एकदम स्लो गेस उपरज आपने बटर ने मेल्ट करवानू छे, अवे बटर मेल्ट थाई, एनी साथे साथे आपणे डार्क चोकलेट लेवानी छे, तो आमें यहां डार्क कंपाउंड लिधी छे, यह आपणे आमा उमेरी दैसु, तो में अत्यारे वन फोर्ट कप आवी रिते समारी ने लिधी छे, डार्क चोकलेट, अवे आपणे बन्ने वस्तु मिक्स करता जैसू, अने बन्ने एकदम सरस रिते अगाडी लेवानू छे, औने गेस नी फ्लेम एकदम स्लो राखवानी छे, तो आपणे बटर अने चोकलेट बन्ने मेल्ट थाई गया छे, अवे आपणे गेस ओफ करी दैसू, अने आगर्नी प्रोसेस जोई लेशू, तो आपणे कुकीस बनाव माटे लोट बांधी लेवानों छे, तो लोट तैयार करवा माटे मैं यां अर्धो मेंदो लिदो छे, जो तमारे मेंदा नी जग्याए गहुनो लोट लेवो है, तो तमे यां गहुनो रोटली नो लोट पन लई सको छो, हवे आपणे यां दड़ेली खांड उमेरवानी छे, तो में यां 5 टेबल स्पून दड़ेली खांड लिती छे, पांच मोट्टी बेकिंग सोडा लईसु, वन फोर्थ टीस्पून होई, एनू अड़्धू, वन एट टीस्पून आपड़े बेकिंग सोडा लेवाना छे, अवे आपणे यां बद्धू बराबर मिक्स करी लईसु, हवेजी आपणे चोकलेट अने बटरनू मिस्टरान तयार करेलू हतु, ए आपणे आमा उम्मेरी देवानू छे, औने बद्धू बराबर मिक्स करीले वानू छे, औने आ बद्धू मिक्स करती वखाते आपणे एकदम भलवा हाथेज मिक्स करवानू छे, बउख दबावी दूद आपड़े आमा उम्मेरी दैसु आने बद्धु बराबर मिक्स करी ने लोट जेवु तैयार करी लेवानू छे तो आपड़े आवी रिते हडवा हाथे कुकी पाटे नो लोट तैयार करी लैसु तो आपड़े कुकी नो लोट तैयार थाई गया छे हवे आपड़े कुकीस बनाविये ए पहला जो तमें ओवन मा कुकीस बनावाना होई तो ओवन ने तमारे 160 डिगरी उपर 10 मिनिट माटे प्रिहिट करी लेवानू छे औने बेकिंग मोड उपर आपड़े प्रिहिट करवान होई तो ओप ऑड़े कुकीस बनावाना होई तो ओप्रेसर क Україर क्या killing मोड प्रिहित करी लेवानी छे औने पचछी आपड़े कुकीस बनावी लोड़े तो में कुकीस बनाव में फ्रेसायर अपड़ेंग मोड एं। केमके हुँ आजे cookies ओवन मा बनावानी छू, तो हवे आपणे cookies बनावी लैसू, तो आ रीते एक भाग थोड़ लै लैस, अने हाथे थी आ रीते आपणे कोडगोड करीने थोड़ी लांबी cookies बनावानी छे, में अत्यारे लांबी cookies बनावी छे, तमारे जे रितनो शेप जो तमारे गोड cookies बनावा होए, तो गोड़ पन बनावी सको छो, परन्तु तम्हें जे रे cookies वाड़ता होए, त्यारे एनी size थोड़ी ना निज राखवानी, केमके बेक थसे, एटले size मा डबल थई जसे, तो हुँ आ रीते बधी cookies ने तयार करी लैस, लम चोरस जिवी cookies में तयारे बनावी छे, जो तमारे गोड cookies बनावी होए, तो गोड़ पन बनावी सको छो, तो हुँ आरीते बधी cookies तयार करी लैस, थोमें यहां बधीज cookies तयार करी लीती छे, हवे आपणाने बेक करवा मुकी दैसू, तो ओवन मा आपणे 170 degree उपण, 15 minute माटे बेक करवानी छे बो वधारे बेक नथी करवानी, नहीं तर एकदम हाड थाई जसे, आने जे केक नो अंदर थी soft taste आवो जोई, ए नहीं आवे, जो तमें cookies ने गैस उपर बेक करवाना होए, तो गैस उपर तमारे medium flame उपर, एने 15 minute माटे बेक करवानी छे, तो 15 minute थाई गई छे, आने आपणी cookies एकदम बेक थाई गई छे, ने तमें जोई सको छो, size माँ पन डबल थाई गई छे, तो आपड़े अने थोड़ी ठंडी थावा दैसू, तो लगबग 10 minute जेऊ थाई उचे, आने cookies आपड़ी ठंडी थाई गई छे, तमें जोई सको छो, एकदम perfectly अपड़ी cookies बेक थाई छे हवल में या piping bag मा एक dark chocolate ने melt करी ने लिधे ली छे, जो तमारी पासे dark chocolate ना होई, तो तमें milk chocolate पन लई सको छो, dairy milk पन लई सको छो, अने आ एकदम optional छे, जो तमारे chocolate ने melt करी ने आ रिते गार्निश न करवी होई, तो तमें एम नम पन cookies ने खाई शको छो, तो में त्यारे piping bag म melt chocolate भरी ली दी छे, अने आ रिते आपड़े उपर zigzag करी ने design करी लेशु, तमें या बधी cookies ने तयार करी ली दी छे, हवे मारी पासे थोड़ा स्प्रिंकल्स पड़े चे, तो हुँ आ रिते स्प्रिंकल्स थी थोड़ी garnish करी लेश, आ एकदम optional छे, जो तमारी पासे आ बद बे मिनिट माटे फ्रीज मा मुखी दैसु, जे थी उपर नी चोकलेट छे, एकदम सरस सेट थाई जे, तो ही आपड़ी cookies तैयार थाई गए छे, तमें जो ही सको छो उपर नी चोकलेट पन एकदम सरस रिते सेट थाई गए छे, तो आपने cookies ने आवी रिते वच्चे थी तो जरूर्थी ट्राई कर जो, औने रेसिपी केवी लागिये, कमेंट करीने जरूर्थी जणाव जो, औने आवी च नवी नवी रेसिपी जोओ माटे मारी चैनल ने सब्सक्राइब करी दे जो, औने बाजुमा आपेला बेल आइकन पर क्लिक करी दे जो, जे थी तमने मारी दर एक रेसीपी वीशेनी नॉटिफिकेशन सव थी पहला मडे तो फरी थी मड़ी सु एक नवी रेसीपी साथे त्यासुती आउजो थैंक्यू फो वाचिंग मै वीडियो